आज फिर से मैं आप लोगों के बीच में दोबारा मौजूद हूँ। आज का हमारा जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा ब्लड कलेक्शन। डायरेक्ट वेन से ब्लड कैसे कलेक्ट करें, आज का यही टॉपिक रहेगा। कल का जो हमारा टॉपिक था ब्लड ग्रुप के बारे में जो था, तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो कैसा था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ, अपने जो भी ग्रुप्स है उनके अंदर वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन प्रेस कर ले, जैसे ही नया वीडियो आएगा अब से कंटिन्यू मैं आप लोगों के साथ जुड़ा रहूँगा। रोज़ कोई ना कोई किसी एक टॉपिक पे वीडियो आता रहेगा, तो बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें, जिससे आपको जो भी लेटेस्ट जो भी नया वीडियो आएगा उसकी सूचना आपको मिल जाएगी। तो आज हम जानेंगे ब्लड कलेक्शन मेथड के बारे में। ब्लड कलेक्शन वेस्ट कलेक्शन करने के दो सिस्टम होते हैं, एक होता है ओपन सिस्टम, एक होता है क्लोज सिस्टम। ओपन सिस्टम के अंदर हम डायरेक्ट सिरिंज से ब्लड कलेक्ट करते हैं और क्लोज सिस्टम के अंदर हम लोग वैक्यूटेनर का प्रयोग करते हैं। जैसा आप लोग साइड साइड में जो फोटो है वो देख सकते हो। ओपन सिस्टम के अंदर हम लोग सिरिंज से कलेक्ट करते हैं ब्लड को और क्लोज सिस्टम के अंदर हम लोग वैक्यूटेनर का प्रयोग करते हैं। तो चलिए अब मैं बताता हूँ आपको क्या-क्या इंस्ट्रूमेंट्स या क्या-क्या चीज़ें आपको चाहिए ब्लड कलेक्शन करने के लिए। आपके पास में ये ग्लव्स होने चाहिए। ग्लव्स पहन कर ही कोई भी टेस्ट करें, ग्लव्स पहन कर करें। ये सबसे बड़ी सेफ्टी है टेक्नीशियन के लिए। हमेशा ग्लव्स का ध्यान रखें। ये अपने पास एक सिरिंज है, ये टर्निक्यूट है, ये एक ईडीटीए वायल है, ये एल्कोहल स्वाब है और ये कॉटन है। इतनी चीज़ों की हम लोगों को ज़रूरत है। तो चलिए अब मैं आप लोगों को बताता हूँ ब्लड कलेक्शन कैसे करें। हाँ, तो अब चलिए सबसे पहले क्या करें, सबसे पहले वेन को चूज़ करें, कौन सी वेन से ब्लड कलेक्शन करना है, ठीक है। उसके बाद में ये टर्निक्यूट है, ये अच्छे से टर्निक्यूट लगा दें, सेंटर से एक एक डेढ़ इंच थोड़ा सा ऊपर हो, टर्निक्यूट लगा दें, मुट्ठी बंद कर लें और वेन चेक कर लें, थोड़ा सा मुट्ठी बंद कर लें और उसके बाद में ये है एल्कोहल स्वाब, ठीक है। तो एल्कोहल स्वाब को हम लोग ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद में इसको जिस जगह से ब्लड कलेक्शन करना है वहाँ अच्छे से क्लीन कर लें एल्कोहल स्वाब से, हाँ ठीक है। उसके बाद में ये सिरिंज है, सिरिंज को अच्छे से पुश करके पिस्टन को चेक कर लें कहीं पिस्टन ख़राब तो नहीं है। और ये जैसे ये सिरिंज है तो इसका ये जो निकल, नुकीला पार्ट है ऊपर वाला, ये ऊपर की साइड रखें और सिरिंज ये नीडल को भी अच्छे से चेक कर लें कि लूज़ तो नहीं है। उसके बाद में मुट्ठी बंद कर लें टाइट। उसके बाद में देखिए जैसे ये वेन है, इस वेन के अंदर पुश किया, ब्लड आने लगा। यहाँ से हल्का सा कॉटन रखा इसके ऊपर, पहले टर्निक्यूट को हटा दो, टर्निक्यूट को लूज़ कर दो और इसको ऐसे हटा के टर्निक्यूट खोल दो, मुट्ठी खोल लीजिए और हाथ को ऐसे बेंड कर दीजिए। ये सबसे सही और अच्छा तरीका है ब्लड कलेक्शन करने का डायरेक्ट वेन से। उसके बाद में ये जो सैंपल है इसको आप EDTA वाइल में डाल दीजिए, नहीं तो ये क्लॉट हो जाएगा। और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। स्टूडेंट, जैसा कि आप लोगों ने देखा कि डायरेक्ट वेन से ब्लड कैसे कलेक्ट करते हैं, तो आज का हमारा जो ये टॉपिक था डायरेक्ट वेन से ब्लड कलेक्शन करना। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज मैं आप लोगों के लिए एक और चीज़, एक जो अच्छी चीज़ है वो लेके आया हूँ आप लोगों के साथ। हमारी एक एप्लीकेशन है एंड्रॉयड एप्लीकेशन प्ले स्टोर पे, जिसका नाम है Paramedical Study. आप Paramedical Study सर्च करोगे तो टॉप में सबसे ऊपर जो एप्लीकेशन रहेगी वीर सारस्वत, जिसका डेवलपर नेम होगा और एप्लीकेशन का नाम होगा Paramedical Study. तो आप उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। उसमें पैरामेडिकल के जितने भी कोर्सेज हैं उनसे रिलेटेड सभी नोट्स, ओल्ड पेपर्स और उसके अलावा जो गेस पेपर है वो भी आपको वहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगे। तो आज को वीडियो में इतना ही था। कल का जो हमारा नया टॉपिक रहेगा वो रहेगा ग्लूकोमीटर से शुगर टेस्ट कैसे करते हैं। तो मिलते हैं कल नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।